जैसे कि सैनिक युद्ध के लिए जाते हैं, शार्दा अनामिका खजाने की तलाश में जाने के लिए तैयार हो गए। दोनों पैंट और शोट पहन कर सरपर टोपिया लगा कर कंधों पर बैग लेकर जो की काफी भारी थे। सासुमा शार्दा कमपास और बहु मेटल डिटेक्टर पकड़के अपने अपने पतियों के आशिरवाद लेने के लिए दोनों ही हॉल में इंतजार करने लगी। अरे बहु जाके सासुर जी और बेटे को बुलाओ। पिताजी अजियों सुनते हैं हम दोनों तयार हैं आप लोग आएंगे। ऐसा कहने लगी तबी प्रशाद और रमेश दोनों हॉल के तरफ आते हैं। प्रशाद उन्हें देख कर कहते हैं क्या तुम लोगों को आखरी बार देख रहे हैं। ऐसा क्यों कह रहे हैं पिथा जी, मैं और मा जी मिलकर गड़ी मेहनत करके खजाना ढूनने जा रहे हैं मुझे और बेटे, हम दोनों कोई तुम लोगों का इस तरह से जाना कता ही पसंद नहीं कितने दिड़ों से कह रहे हैं, मत जाओ, मत जाओ पर तुम दोनों सुनती ही नहीं, लड़कों जैसा तेयार हो के कजाना धूरने निकल जाती हो जब बात सुनी नहीं रही हो, फिर अच्छे से लॉट के आओ, ऐसे हम कैसे कह सकते हैं बताओ अनामिका देखो बेटा, मैं और बहु जो कर रहे हैं ये हम सब के लिए है, हमारे अकेली के लिए तो नहीं है, ये बात तुम लोगों को समझना पड़ेगा बेटा रमेश, बसे एक बात मुझे पता है, पता नहीं कितनी दिन की जिंदगी हो, तब तक हमें साथ रहना चाहिए, पता नहीं कब तक की जिंदगी हो ऐसी बाते सुनकी शार्दा अनामिका के आखे भराती है, प्रशाद फिर कुछ कह नहीं पाते, वहां से वो चले जाते हैं, रमेश भी अपने पिता की पीछे-पीछे चला जाता है शार्दा अनामिका अपनी आसू पोश्टी है, फिर वो अपने घर से बाहर निकलाती है, घर के बाहर एक बुलेट बाइक रखी वी थी, वो दोनों उस पे बैटकर रवाना हो जाती है फिर दिन रात के परवा किये बिना कभी सास, कभी बहु, बुलेट गाड़ी चलाती है, ऐसा तक कि पूरी रात गाड़ी चलाते हुए, वो घने जंगल के अंदर पहुँच जाती है, वहां एक पेड के पास जाके रुखती है माजी, आज हम यहीं पर विश्राम करते हैं ठीक है बहु, तुम टेंट लगाने का बंदोबस करो, मैं रात का खाने का बंदोबस करती हूँ ठीक है माजी ऐसा कहकर, शार्त अपने थैले से खुलहरी निकालती है, टॉर्च लाइट की रौशनी लेती है और आगे बढ़के एक पेड से लकडिया काट कर फिर उसे वापस ले आती है उधर तब तक अनामिका ने टेंट लगा लिया था फिर थैले से खारा बनाने की सारी जरुत मन चीजे निकाली आदे घंटे के अंदर सास बहुने खाना पका के खाना खा लिया फिर टेंट के आगे आग लगा के दोनों सो गए कुछ देर के बाद टेंट के आगे एक बड़ा सा बाग आया और वहीं से वो निगरानी कर रहा है ये देखकर अनामिका डर गई माजी माजी उठिये उठिये माजी हमारे टेट के सामने एक बाग खड़ा है माजी उठिये जैसे उसने कहा जल्दी से शारदा ने अपनी आखे खोली खोलते ही उसने देखा थोड़ी दूर पे एक बाग खड़ा है बाग को देखकर शारदा समझ गई कि वो अब उनके उपर हमला करने का दुर्ण फिश्चे ले चुका है परस्तिती समझते ही शारदा अनामिका के कानों में कुछ फुस फुसा के कहती है ठीक है माजी इतना कहकर सास वहू टेंट से बहार आती है बाग उन्हें देखता है जोड से तहारता है फिर शिकार करने के लिए वो गूदने को तयार हो जाता है तभी शारदा और अनामिका आग की छड़े लेकर बाग के सामने खड़ी हो जाती है हाथ में आग के छड़े को लेकर वो बाग को दिखाती है ये देखकर बाग वहाँ से भाग जाता है लेकिन उस रात सास बहू सो नहीं पाती जगी रहती है अगले दिन सुबह सुबह सास बहू कमपास और मेटल डिटेक्टर पकड़ के खजाना खोजने के लिए जंगल में निकल जाती है थोड़ी दूर जाने के बाद उन्हें एक चीटी का टीला दिखाए देता है जैसी शारदा मेटल डिटेक्टर आगे बढ़ाती है बत्ती जलने बुछने लगती है सास बहु बहुत खुश हो गई और एक दूसरे को देखने लगी शारदा हमें खजाना मिल गया इस चीटी के पहाड को खोदने से होगा चलो ऐसा कहकर शारदा वहाँ पे जाती है अनामिका चारो तरफ का जायजा लेती है शारदा एक बड़ी सी छड़ी लाके उस पहाड को तोड़ देती है उसके अंदर एक सुनहरा साप था जो कि अचानक से अद्रिश्य हो जाता है मैंने आज तक कई सारे चीटीों के पहाड तोड़े हैं सारे साप भाग गये हैं पर कोई अद्रिश्य नहीं हुआ पर यहां सोने का साप अद्रिश्य हो गया मतलब ख़जाना यहीं पे है इस बात को लेके आप इतने निस्चित कैसे हो रही है ताके ड़के ताके ख़जाना चोरी ना करे इसलिए सापों को मायावी साप बना के रखा जाता है मैंने कई किताबू में पड़ा है फिर तो साप अद्रिश्य हो गया मतलब ख़जाना यहीं पे होगा ना माजी हाँ बहु चलो देरना करते वे खुदाई करते हैं इस तरह साज बहु बातचित करते करते पाहार तोड़ने लगती है थोड़ी दर खुदाई के बाद उन्हें अंदर सीडिया दिखने लगती है आश्चरिय होके देखते देखते वो सीडियों से नीचे उतरने लगती है उन्हें कुछ भी नहीं दिखता तब तक अंधिरा हो चुका था अनामिका अपनी टॉर्च की बत्ति जलाती है बस सास बहू को ढेव सारे सापो की हुपका नेकी अवाल जाने लगती है सापो को देखकर सास बहु आश्यरिय हो जाती है अनामिका तो घबरा जाती है ए भगवान, नहीं, हमें खजाना, बिल्कुल नहीं चाहिए, चलिए घर वापस चलते हैं, चलिए, चलिए माजी क्यों डर रही हो बहू, मैं हूँ ना क्यों सासुमा, मेरे मरने के बाद मेरे श्रब को ले जाने के लिए नहीं बहू, तुम्हें और खजाने, दोनों को साथ ले जाने के लिए ऐसा कहकर वो अनामिका के हाथों से टॉर्च की बत्ती ले लेती है और चारो तरफ टॉर्च घुमा के देखने लगती है वहाँ दिवार पे चिपकाया हुआ, एक कागस दिखता है जिस पे पूरी तरह से धूल जमा हुआ था अरे बहु, देखो वहाँ, उस पे कुछ लिखा होगा उनके कहने पे अनामिका कागस के तरफ देखती है कागस में क्या लिखा हुआ है, वो पढ़ने की कोशिश करने लगती है अगर आपको खजाना चाहिए, तो वो मिलना असान नहीं है जब आप सापों को पार करके जाएंगे, तब आपको एक सुरंग मिलेगा उस सुरंग से एक उसदोर जाने के बाद आपको एक बकसा दिखेगा जिस पर एक काली बिल्ली नजर रखी होगी उस बकसे में खजाना चुपाया हुआ है पहले तो इन जहरीले सापों को पार करना होगा आगे बढ़ने के लिए आपको टॉर्च की बत्ती कसके पकड़नी होगी क्योंकि सापों को टॉर्च की बत्ती पसंद नहीं कागज को पढ़ने के बाद जल्दी से शारदा दो टॉर्च निकालके जल्दी से बत्ती जला लेती है जिने एक अनामिका पकड़ती है और दूसरे को शारदा पकड़ती है फिर दोनों सापों को बत्ती दिखाते वे सापों को पार करके चली जाती है फिर सुरंग दिखता है हिम्मत रखे वो सुरंग के अंदर घुसती है डर के मारे वो चारो तरफ देखने लगती है और धीरे धीरे आगे बढ़ती है पर माजी ऐसा लिखावा था कि एक काली बिल्ली उस बकसे की रक्षा कर रही है होगा चलो देखते हैं थोड़ी दूर जाने के बाद उन्हें एक बकसा दिखता है जहाँ पर एक काली बिल्ली भी थी टॉच की बती से काली बिल्ली चिलाने लगती है और वहां से वो चली जाती है फिर सास बहु हिम्मत करके उस खजाने के बकसे को उठाके बहार ले आती है और उसे अपने साथ घर ले जाती है सास बहु घर लोटाई है ये देखकर बाब बेटा बहुत खुश होते हैं उस खजाने के पैसे से वो अपने लिए एक घर और एक गाड़ी भी खरीदते हैं और खुशाल जिंदगी भी ताने लगते हैं आज यही तक नई कहानी लेके जल्धाजिर होंगे, नमस्कार अमीर घर के दमपती शारदा और प्रशाद सोफ़े पे बैठ कर अपने बेटे रमेश की होने वाली पत्नी के बारे में बात कर रहे थे नहीं, ऐसा नहीं है और गुस्से से पती पत्नी एक दूसरे से लड़ आहे थे तभी तयार होके गारी की चाबी लेके रमेश उनके पास आता है रमेश को देखते ही शारदा प्रशाद दोनों शांत हो जाते हैं आज तो अफिस नहीं है ना बेटा, तयार होके कहा जा रहे हो बाहर जाते वक्त किसी से कहा जा रहे हो नहीं पूछा जाता ये तो नहीं पता पर बहुँ पड़ी लिखी चाहिए, क्या कहूँ? हाँ, इस घर में मुझे एक पड़ी लिखी लड़की ही चाहिए, ऐसी लड़की मैं इस घर के लिए ढून रही हूँ शारदा की बाते सुनके प्रशाद मजाख में कहते है उनकी बात सुनके शारदा दुखी होकर कहती है कहकर शारदा रोने लगती है शारदा को इस तरह दुखी होते देख बाब बेटा पिघल जाते हैं फिर वो शारदा को आके समझाते हैं प्रशाद की ऐसे बाते सुनके रमेश मनीमन सोचने लगता है अरे बापरे मुझे तो मैट्रिक फे लड़की अनामिका से अब प्यार हो गया है अगर मैं इस बारे में कहने भी जाओं तो घर में मानो यो दुशुरू हो जाएगा ने ने अभी मैं कुछ नहीं कहूंगा ऐसा सोचकर वो चुपचाप घर से बहाँ निकल के गाड़ी में आके बैठ जाता है फिर गाड़ी लेके वो खुशी-खुशी गाओं के तरफ जाने लगता है इसी तरह दिन निकल रहते अचानक से एक दिन रमेश अनामिका को शादी करके सीधा घर ले आता है शारदा आरती उतार के उन्हें घर में प्रवेश कराती है अब बताओ बेटा ये लड़की कौन है इससे तुमने क्यों शादी की मा इस लड़की का नाम अनामिका है इससे शादी करने के पीछे की वज़ा तुम दोनों ही हो हम दोनों वो कैसे बेटा मा चाहती थी खूबसूरत पड़ी लड़की हो आप चाहते थे संसकारी लड़की हो जो पूरे घर को समाल सके मैंने ये दोनों चीजी अनामिका में देखा इसलिए मैंने उससे शादी कर ली और बहु बना के उसे घर ले आया उसकी बाते सुनके شार्दा और प्रशाद दोनों बहुत खुश हुए वो अनामिका के साथ बड़े प्यार से पेश आने लगे शार्दा अनामिका के हर एक काम में उसे मदद भी करने लगी जो कोई उसके घर आए ऐसा तक की रोड से गुजर के भी जाए वो सभी से कहने लगी कि उसकी बहुरानी पढ़ी लिखी है इसलिए वो बहुत खुश है इसी तरह दिन गुजर रहे थे एक दिन सास बहु सोफ़े पे बैठके आराम से टीवी देख रही होती है तभी प्रशाद हाथ में एक चिठी लेकर घर आते हैं बहु रास्ते में मुझे पोस्ट मैन मिला उसने कहा कि कोट से चिठी आये जरा पढ़ के बताना उनकी बाते सुनकर अनामिका बहुत घबरा गई फिर वो मनीमन सोचने लगी अगर ये चिठी कोट से आयी होगी तो जरूर ये इंगलिश में ही होगी मुझे तो इंगलिश क्या मुझे कुछ भी नहीं आता इसलिए तो मैं टेंट में नजाने कितनी दफे फेल की हूँ अब मैं क्या करूँ यहां से कैसे निकलू अच्छा होता अगर इस घर में आने से पहले सब सच कह दिया होता ऐसा सोची रही थी तभी प्रिशाद चिठी का कवर फार के चिठी अनामिका के हाथों में देते हैं और जाके सोफे पे बैठ जाते हैं अनामिका चिठी लेके बहुत आश्चरिय होके देखने लगती है सुनते ही अनामिका को रोना आता है पर वो ठीक से रो भी नहीं पाती कुछ ना कुछ कहके वहां से निकलना चाह रही थी पर शारदा रही जिद्दी वो भी ठान ली थी कि अनामिका से वो चिठी पढ़वा के ही रहीगी अब कोई चारा नहीं था इसलिए अनामिका भी चिठी पढ़ना शुरू की मानो की उसे बहुत इंगलिश आती हो जैसे वो पढ़ी शारदा और प्रशाद आस्चरिय होके उसको देखते रह गए अनामिका को एक एक अंग्रेजी का अक्षर पढ़ते देख शारदा को बड़ा गुसा आया अनामिका बहुत डर गई ऐसे सर जुका के खड़ी हो गई मानो की उससे कुछ गलती हो गई हो अरे बहु तुम सच सच बता तुम इंगलिश मीडिया में पड़ी हो या नहीं तुमने टेंथ पास किया है की नहीं ऐसा पूछते ही अनामिका दोनों हातों से कानों को पकड़के सीधा उठक बैठक करने लगती है अरे बहु ये क्या कर रही हो मा जी पिताजी मुझे माफ कर दीजे मैं टेंथ पास नहीं हो मुझे अंग्रेजी बिलकुल नहीं आती अनामिका की ये बात सुनके शार्दा के मुं में जो आया उसे वो खरी खोटी सुना दी उनकी बाते सुनके अनामिका रोने लगी दुखी हो गई वहां से वो अपने कमरे में चली गई और बिस्तर पे बैठके रोने लगी फिर शाम हो जाती है रमेष ओफिस से घर लोट आता है पिताजी से पूरी बात पता चलने के बाद रमेष मा के पास जाता है मुझे माफ कर दो मा मैंने तुमसे जूट कहा अभी तुम अपनी बहु को सिक्शिद बना लो ना तुम्हारे बातों को कभी मैंने ना कहाए गया? उसकी बाते सुनके शार्दा थोड़ी शान्थ होती है वो अनामिका के सिक्षा के लिए राजी हो जाती है अब शार्दा जाके थोड़ी खुश होती है एक दिन अनामिका जब किचन में खाना पका रही होती है शार्दा उसके पास जाती है बहु अब तुम मैट्रिक में पढ़ रही हो इस बार तुमें परिक्षा देनी पढ़ीगी मैं बात करके आई हूँ पास के स्कूल में ही जाके उनिफॉर्म ले आओ शार्दा की बाते सुनके अनामे का विंती करते हुए कहती है मैं पढ़ लिख नहीं सकती मेरे लिए तो मेरा परिवारी मुख्या है पढ़ोगी लिखोगी तबी तो जिन्दगी बेहतर होगी नहीं तो अरे माजी आप मेरा दर्द नहीं समझ रही है अगर अभी जाके मैं यूनिफॉर्म पहनों तो अच्छी नहीं लगूंगी आप थोड़ा समझ लिए ना अनामिका उसे कंधे पे टांग लेती है इसा कहते वे शार्दा अनामिका को बहाल ले आती है फिर स्कूटी पे बैठा कर शार्दा अनामिका को स्कूल तक छोड़ने जाती है जब शार्दा इतनी बड़ी अनामिका को स्कूल यूनिफॉर्म पहना कर ले जा रही थी सभी उ देती है कुछी दिनों में रेजल्ट भी आ जाता है बहुत ही अच्छे अंकों के साथ अनामिका मैट्रिक पास हो जाती है जिससे सभी लोग बहुत खुश होते हैं